सुप्रभात बच्चों, आज मैं कक्षा लूँगी कक्षा सात के लिए। कक्षा सात आपका दूसरा पाठ मैं आज पढ़ाऊँगी। पहला आपका हो चुका था जो पुनरावलोकन टाइप में था। ठीक है बच्चों, तो दूसरा पाठ है आपका चित्रपाठ। मुख्यतः तो ये चित्र पाठ है, यानी कि ये चित्र बना होगा और उस पर बच्चे प्रश्न पूछेंगे और उत्तर, मतलब प्रश्नोत्तर रूप में ये पाठ आपका है। परंतु यहाँ पर चित्र ना उपस्थित होने के कारण मैं आपको ऐसे ही पढ़ा रही हूँ। ठीक है, इसका शब्दार्थ देखिए बच्चों। चित्र जो है वो आपको आपकी पुस्तक में मिलेगा, क्योंकि पुस्तक आपके पास है नहीं, इसलिए थोड़ी सी समस्या ये आएगी, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ, ध्यान से पढ़िएगा। सत्याग्रहेण, सत्य के लिए मन, वचन और कर्म से दबाव डालना। अन्यत यानी और, अयच्छत दिया, कवित्री कविता करने वाली स्त्री, असहत सहा, आभूषयत शोभित किया, प्रेषितवान भेजा, भारतानुरागिणी भारत देश से प्रेम रखने वाली, प्रभुतम बहुत, सुरभ्यम अति सुंदर, स्मारयति याद दिलाती है, विचलंति स्म विचलित होते थे, छदिः छत, स्तंभैः विनापि यानी खंभों के बिना भी, अधिवेशनानि बैठकें, अधिवेशन से होता है अधिवेशनानि यानी बैठक या फिर मीटिंग। इसका पहला गद्यांश देखिए, अयम से प्रारंभ होकर ये अकार्यत पर समाप्त होता है। इसका हिंदी अनुवाद है बच्चों कि ये कौन है, फिर चित्र जैसे रहेगा तो ये राष्ट्रपिता मोहनदास करमचंद गांधी हैं। ये राष्ट्रपिता कैसे कहलाए हैं? ये वर्तमान भारत राष्ट्र के जनक हैं। ये किस लिए प्रसिद्ध हैं? इन्होंने सत्याग्रह और अहिंसा आंदोलन के माध्यम से परतंत्र भारत को स्वतंत्र कराया। ठीक है, इतना हमें बताया गया है हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के लिए। ठीक, अब दूसरा देखिए, दूसरा गद्यांश अयम से प्रारंभ होकर आसीत पर समाप्त होता है। इसका हिंदी अनुवाद देखिए बच्चों। ये कौन है? ये हमारे देश के तीसरे राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब हैं। ये तीसरे राष्ट्रपति कैसे हैं? इनकी क्या विशेषता थी? इनकी विशेषता ये थी कि ये नवीन प्राथमिक शिक्षा पद्धति के विशेषज्ञ थे और तीसरे इसलिए थे क्योंकि इनसे पहले भी दो राष्ट्रपति भारत के चुने जा चुके थे।
अब तीसरा देखिए, गद्यांश अयम से प्रारंभ होकर अभवत पर समाप्त होता है। इसका अनुवाद है, ये कौन है? ये भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति doctor A P J Abdul Kalam हैं। इनका जन्म कब हुआ? इनका जन्म सन 1931 में अक्टूबर महीने की 15 तारीख में हुआ। इनका जन्म तमिलनाडु राज्य के रामेश्वर नामक स्थान में हुआ। ये क्यों प्रसिद्ध हैं? ये महान वैज्ञानिक थे, हैं। ये मिसाइल मैन के नाम से भी प्रसिद्ध हैं। इसके बाद देखिए चौथा गद्यांश, जो अयम से प्रारंभ होकर आसीत तक है। इसका अनुवाद है, यह कौन है? ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं। ये क्यों प्रसिद्ध हैं? स्वतंत्र भारत के संविधान के निर्माण में इनका अपूर्व और महत्वपूर्ण योगदान था। ठीक है, संविधान के निर्माण की प्रारूप समिति की ये अध्यक्ष थे। पांचवा गद्यांश देखिए, इयम से प्रारंभ होकर ना अंगीकृतवती पर समाप्त होता है। तो इसका हिंदी अनुवाद है कि ये कौन है? ये महारानी लक्ष्मीबाई हैं। ये क्यों प्रसिद्ध हैं? सन अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की ये वीरांगना थीं। तेईस वर्ष की आयु में इन राजरानी ने अंग्रेज साम्राज्य के सैन्य बल के प्रति लोहा लिया। रण क्षेत्र में वीरगति प्राप्त की, परंतु जब तक जीवन रहा अंग्रेज शासकों को झांसी नगर पर अतिक्रमण को स्वीकार नहीं किया। गद्यांश छः जो इयम से प्रारंभ होकर अभूषयत पर समाप्त हुआ। इसका अनुवाद देखिए, ये कौन है? ये भारत कोकिला श्रीमती सरोजिनी नायडू हैं। ये भारत कोकिला क्यों हैं? ये विदुषी, कवयित्री और सुमधुर भाषी थीं। इन्होंने स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल के पद को सुशोभित किया था। यानी हमारे उत्तर प्रदेश की पहली पहली राज्यपाल थीं ये। गद्यांश सात, जो इयम से प्रारंभ होकर स्मरंति पर समाप्त हुआ है, इसका अनुवाद, ये कौन है? ये प्रियदर्शनी इंदिरा गांधी हैं। ये क्यों प्रसिद्ध हैं? ये हमारे देश की प्रधानमंत्री थीं। सब लोग इन्हें कुशल प्रशासिका के रूप में श्रद्धा से याद करते हैं।
आठवां गद्यांश, जो कि इयम से प्रारंभ होकर अकरोत पर समाप्त होता है। इसका हिंदी देखिए अनुवाद। ये कौन है? ये भारत से अनुराग रखने वाली परम विदुषी डॉक्टर एनी बेसेंट हैं। इनकी क्या विशेषता है? ये जन्म से अंग्रेज यानी इंग्लैंड देश की थीं। इन्होंने हिंदू विश्वविद्यालय के निर्माण के लिए सर्वप्रथम बहुत सारा धन और विस्तृत भूखंड दिया। इनके भाषणों और रचनाओं में संस्कृत साहित्य और संस्कृत भाषा का गौरव प्रकाशित होता है। इन्होंने देश यानी भारत की स्वतंत्रता के लिए भी महत्वपूर्ण योगदान दिया था। गद्यांश नौ, लखनऊ नगरम, लखनऊ से प्रारंभ होकर निर्मितम पर समाप्त हुआ। इसका हिंदी देखिए। लखनऊ नगर उत्तर प्रदेश की राजधानी है। यह प्राचीन और सुंदर नगर है। यहाँ बहुत से दर्शनीय स्थल हैं, जैसे रेजिडेंसी स्थल, इमामबाड़ा और सचिवालय। यह क्या है? यह रेजिडेंसी स्थल है। यह हमारे देशभक्तों के आत्मत्याग की याद दिलाता है। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में सन अठारह सौ सत्तावन में भारतीय वीरों ने जब अंग्रेजी सरकार का विरोध किया था, तब देशभक्तों ने यहाँ पर अंग्रेजों पर हमला किया था। इस युद्ध में राष्ट्रभक्तों ने अपना खून बहाया था। इनके त्याग से ही स्वाधीनता का एक सोपान निर्मित हुआ। गद्यांश दस, इदम इमामबाड़ा से प्रारंभ होकर वदंती तक। इसका हिंदी देखिए। यह इमामबाड़ा भवन बहुत मनोहर है। यह अवध शासकों का स्मारक है। इस भवन की छत बहुत विस्तृत है। यह बिना स्तंभों के भी बहुत कुशलता से बनाई गई है। उस मंडल में अक्सर नए आने वाले लोग रास्ता भूल जाते हैं, इसलिए लोग इस भवन को भूल भुलैया भी कहते हैं। गद्यांश ग्यारह, इदम सचिवालय भवनम से प्रारंभ होकर अस्ति तक। हिंदी अनुवाद इसका देखिए। यह सचिवालय भवन है। इस भवन में विधानसभा और विधान परिषद के अधिवेशन होते हैं। इस भवन में रहकर राज्य के मंत्रियों के सचिव में ही उत्तर प्रदेश सरकार का मुख्य कार्यालय है।
अब गद्यांश बारह, जो कि आपका अंतिम गद्यांश है, ये इदम से प्रारंभ होकर संति पर समाप्त होता है। इसका हिंदी अनुवाद, यह क्या है? यह आंचलिक विज्ञान केंद्र है। यह क्यों प्रसिद्ध है? क्योंकि यह अनुभव पर आधारित शिक्षा को प्रदान करने के लिए विख्यात है। यह केंद्र लखनऊ नगर के मध्य में स्थित है। इस केंद्र में अन्वेषण कक्ष इस नाम का भवन है। इस कक्ष में भूजलीय अन्वेषण, जैव प्रौद्योगिकी क्रांति और व्यवहारिक विज्ञान, ये तीन दीर्घिका है। तो इस प्रकार बच्चों आपका पाठ दो समाप्त होता है। इसे लिखित रूप में मैंने लिखा हुआ है, जो अभी मैं प्रेषित करूंगी, उसे अपनी कॉपी पे आप लोग लिख लीजिएगा और इसका अभ्यास मैं आपको अगले पाठ में, अगले बार में बताऊंगी वीडियो में। ठीक है? जो भी कुछ समझ में ना आए उसको आप मुझसे पूछ लीजिएगा। ठीक, नमस्कार।